Hello everyone, I hope you all are doing well. Today I'm going to tell you about Kingdom Plantae. It include all eukaryotic. Eukaryotic का मतलब क्या होता है? जिनके अंदर ट्रू न्यूक्लियस पाया जाता है। ट्रू न्यूक्लियस कहने से मतलब क्या है? जेनेटिक मटेरियल के अराउंड एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का होना। किसी सेल के अंदर जो जेनेटिक मटेरियल है उसके चारों तरफ एक न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होना। अगर वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट है तो उनके अंदर ट्रू न्यूक्लियस है और उन्हें क्या बोला जाएगा? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म बोला जाएगा। तो प्लांट क्या है? यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। Kingdom plantae के अंदर मेनली प्लांट्स इंक्लूड हैं, जो कि क्या होते हैं? क्लोरोफिल कंटेनिंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं। हमें पता है कि पौधे हरे होते हैं और हरा रंग उनका किस वजह से होता है? क्लोरोफिल की वजह से होता है। क्लोरोफिल कहाँ पाया जाता है? सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट ऑर्गेनली होती है, उसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है। Cell wall mainly made up of cellulose. इनके जो सेल, सेल वॉल है चारों तरफ, सेल के चारों तरफ एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है जिसे क्या बोला जाता है? सेल वॉल। और वो सेल वॉल किस चीज की बनी होती है? सेलुलोज की। प्लांट्स आर यूट्रॉफिक, मतलब अपना फूड अपने आप प्रिपेयर करेंगे। बट कुछ प्लांट्स ऐसे भी हैं जो हेटेरोट्रॉफिक है, अपने फूड के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड रहते हैं। इसके एग्जाम्पल है इंसेक्टिवोरस प्लांट। इंसेक्टिवोरस प्लांट कौन से होंगे? ऐसे पौधे जो अपने फूड के लिए इंसेक्ट पर डिपेंड करते हों, इंसेक्ट को खाते हों, ऐसे पौधे इंसेक्ट को कैप्चर करेंगे और उन्हें खा जाएंगे। इसके एग्जाम्पल है ब्लैडर वॉट और वीनस फ्लाई ट्रैप। ऐसे ही एक एग्जाम्पल है कस्कटा, जो कि एक पैरासाइटिक प्लांट है। जो प्लांट्स की लाइफ साइकिल है वो दो फेज में कंप्लीट होती है, एक तो डिप्लॉयड स्पोरोफिटिक फेज में और दूसरी है हैप्लॉइड गैमेटोफिटिक फेज में। डिप्लॉयड स्पोरोफिटिक फेज का मतलब क्या है? ऐसा फेज जिसमें स्पोर्स बनते हैं। कैसे स्पोर्स? डिप्लॉयड। डिप्लॉयड कहने का मतलब क्या है? टू एन कंडीशन होना, मतलब जो क्रोमोसोम्स है वो इस तरीके से टू एन कंडीशन में पाया जाना, जिसमें जो ये स्पिंडल्स हैं वो कैसे हों? डबल की फॉर्म में हो। Then उनका क्या होगा? मियोसिस होगी। जो स्पोर्स बनते हैं, स्पोर्स बनने का मतलब क्या है? जो डिप्लॉयड स्पोरोफिटिक है वहां पर स्पोर्स बनेंगे, और स्पोर्स कैसे बनेंगे? एन फॉर्म में बन जाएंगे। एन फॉर्म कैसे बनती है? मियोसिस की वजह से। मियोसिस क्या है? एक रिडक्शनल डिवीजन है। आगे हम फर्दर कुछ चैप्टर्स में पढ़ेंगे डिवीजन के बारे में कि सेल कैसे डिवाइड करती है। दो तरह से तरीके से डिवाइड करती है, एक तो मियोसिस तरीके से, एक माइटोसिस तरीके से। मियोसिस जब होती है तो क्या होता है? नंबर डिक्रीज हो जाता है, ये रिडक्शनल डिवीजन है। जबकि माइटोसिस अगर होती है तो नंबर सेम रहता है। अब यहां पर स्पोरोफिटिक की वजह से नंबर क्या हो गया? रिड्यूस हो गया, एन कंडीशन आ गई। तो उन्होंने क्या बना लिया? गैमेट्स बना लिए। जैसे मेल और फीमेल दो गैमेट्स होते हैं, ऐसे ही स्पोर्स की वजह से दो तरह के गैमेट बने होंगे। वो दोनों गैमेट फ्यूज होकर क्या बना देंगे? जाइगोट बना देंगे। और जाइगोट आगे फर्दर अपनी ग्रोथ करने के लिए क्या करता रहेगा? माइटोसिस करता रहेगा।
यहाँ पर मियोसिस हो रही थी, नंबर डिक्रीज हो गया था, टू एन कंडीशन से एन कंडीशन बन गई, जिन्हें हैप्लोइड गैमेटोफाइट बोला गया। अब वो दोनों फ्यूज करके उन्होंने क्या बना लिया, जाइगोट। अब जाइगोट को भी आगे फर्दर क्या करनी है, पूरी एक प्लांट बॉडी फॉर्म करनी है। तो माइटोसिस सेम अपना नंबर सेम रखेगा, रिड्यूस नहीं करेगा। रिड्यूस कहाँ होता है, मियोसिस में। माइटोसिस होगी तो नंबर सेम रहेगा, सेल अपना नंबर लगातार इंक्रीज करती रहेगी और क्या हो जाएगी, एक पूरी बॉडी फॉर्म हो जाएगी। तो इसी तरीके से जैसे ही प्लांट पूरी तरीके से मैच्योर हो जाएगा वो फिर से क्या बनाएगा, डिप्लॉइड स्पोरोफिटिक फेज बनाएगा और फिर से वो क्या हो जाएँगे, इस फेज में चले जाएँगे। इन्हीं सभी प्रोसेस को कि एक बार इस फेज में आते हैं, फिर से इस दूसरे फेज में चले जाते हैं मैच्योर होने के बाद प्लांट बॉडी, इन्हें बोला जाता है अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन। मतलब एक बार इस जनरेशन में, देन फिर से इस जनरेशन में, तो अल्टरनेशन होता रहता है। Plantae include algae, bryophyte, pteridophyte, gymnosperms and angiosperms. Plant के अंदर मेनली क्या क्या आती हैं, एल्गी, ब्रायोफाइट। इन्हें एक सीरीज में लिखा गया है कि सबसे पहले किस तरीके के प्लांट आए थे, उसके बाद इवोल्यूशन के साथ साथ ऐसे प्लांट्स आते चले गए और लास्ट में एंजियोस्पर्म्स प्लांट है वो फॉर्म हो गए, जिनके अंदर फ्लावर की फॉर्मेशन होती है, फ्रूट्स की फॉर्मेशन होती है। उसके बाद हम बात करते हैं Kingdom animalia के बारे में। Kingdom animalia क्या है? हेटेरोट्रॉफिक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। हेटेरोट्रॉफिक का मतलब क्या होता है हमें ऑलरेडी पता है, जो अपने फूड के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंड हो। ये मल्टी सेलुलर होते हैं, एक सेल के नहीं बने हैं, बहुत सारी मल्टीपल सेल्स के बने हैं। इनके अंदर सेल वॉल नहीं होती, ये इनका एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि इनके अंदर सेल वॉल नहीं होती, lack of cell wall in their cell. Mode of nutrition क्या है? होलोजोइक। होलोजोइक का मतलब क्या होता है कि ये फूड कैसे लेते हैं, कंप्लीटली लेते हैं, कॉम्प्लेक्स फूड पार्टिकल को अपनी बॉडी के अंदर लेते हैं, देन उसका डाइजेशन करते हैं और फिर न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करते हैं। इंजेशन ऑफ फूड मतलब फूड को अपनी बॉडी के अंदर लेना, इसीलिए इन्हें क्या बोला जाता है, होलोजोइक बोला जाता है। और फिर क्या करते हैं, फूड को रिजर्व कर देते हैं अपनी बॉडी के अंदर एनर्जी के लिए, ताकि एनर्जी बाद में क्या आ सके, काम आ सके। तो उसे उस फूड को रिजर्व कर लेते हैं अपनी बॉडी के अंदर, किस फॉर्म में, ग्लाइकोजन या फिर फैट की फॉर्म में। तो एनिमल्स के अंदर मेनली जो एनर्जी है या फूड है वो किस फॉर्म में रिजर्व होता है, ग्लाइकोजन की फॉर्म में और फैट की फॉर्म में। देन अगला कैरेक्टरिस्टिक फीचर क्या है, follow a definite growth pattern. इनमें क्या होता है, ग्रोथ पैटर्न होता है कि पहले ये अडल्ट होंगे, पहले ये इन्फेंट होंगे, छोटे होंगे, देन ये धीरे धीरे अडल्ट हो जाएँगे और उसके बाद अडल्ट होने के बाद ये डेफिनेट शेप और साइज अटेन कर लेंगे। इनकी जो हायर फॉर्म्स हैं वो शो करती हैं इलेबोरेट सेंसरी और न्यूरोमोटर मैकेनिज्म्स, मतलब इनके अंदर पूरा मैकेनिज्म होता है सेंस करने का चीजों को। हॉर्मोन्स बने होते हैं, कुछ केमिकल्स बने होते हैं जो बॉडी को क्या करते हैं, सेंस करवाते हैं आउटर एनवायरमेंट को और हमारी बॉडी की इनर कम्युनिकेशन को बनाए रखने के लिए। हॉर्मोन्स होते हैं, न्यूरो ट्रांसमीटर्स कहने का, न्यूरोमोटर्स कहने का मतलब क्या है, न्यूरॉन्स होते हैं जो आपस में क्या करते हैं, पूरी बॉडी को आपस में कनेक्ट रखते हैं।
कैपेबल ऑफ लोकोमोशन, ये मेनली जो ज्यादातर एनिमल्स हैं वो लोकोमोशन शो करते हैं। Sexual reproduction is by copulation of male and female followed by embryological development. Embryological development हम फर्दर कुछ चैप्टर्स में आगे पढ़ेंगे। Then उसके बाद है सबसे main important topic viruses. Viruses क्या होते हैं उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि जो Viruses हैं या Viroids हैं, lichens हैं, उनको विटेकर के, विटेकर कौन था? साइंटिस्ट था जिन्होंने फाइव Kingdom classification दिया था, उसमें इंक्लूड नहीं किया गया है। वायरस के मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है वेनम और पॉइजनस फ्लूइड। किसने दी थी ये टर्म? पाश्चर ने दी थी। उसके बाद दो से तीन एक ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इसके बारे में स्टार्टिंग में बताने की कोशिश की थी, उन्होंने इसका नाम नहीं दिया था, बट इनको उन्होंने क्या किया था, डिस्कवर किया था। डीजे लेवानोस्की ने 1892 में क्या किया था, रिकॉग्नाइज किया था माइक्रोब्स को। कौन से माइक्रोब्स को? जो डिजीज कोज कर रहे थे, कहां पर? टोबैको के अंदर। वहां पर उन्होंने देखा कि कोई एक ऑर्गेनिज्म है जो मोजाइक डिजीज कोज कर रहा है टोबैको के अंदर, तो उन्होंने वहां से क्या किया, उसको, उसके लीफ को कलेक्ट किया, उन्हें क्रश किया और फिल्टर करने की कोशिश की। कहां से? बैक्टीरिया के जो फिल्टर्स होते हैं उसके अंदर से। जैसे ही वो क्या हुआ, उस बैक्टीरिया फिल्टर के अंदर से आसानी से निकल गया उस लिक्विड के साथ, तो उन्हें पता चला कि ये बैक्टीरिया तो है नहीं जो डिजीज कॉज कर रहा है, कुछ और ही ऑर्गेनिज्म है। तो उन्हें क्या पता चला, सिर्फ यही पता चला था, उन्होंने नाम नहीं दिया था कि ये वायरस है, उन्होंने सिर्फ ये बताया था कि बैक्टीरिया के अलावा कुछ ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो क्या कर रहा है, डिजीज कॉज कर रहा है। कैसे पता चला कि यही डिजीज कॉज कर रहा है? फिर उन्होंने इस लिक्विड को बैक्टीरिया के फिल्टर से क्रॉस करके इसी लिक्विड को फिर से किसी एक फ्रेश प्लांट के ऊपर अप्लाई किया, किसी की लीफ के ऊपर, टोबैको की लीफ के ऊपर फिर से अप्लाई किया, तो हेल्दी प्लांट में भी क्या हो गया, वही डिजीज कॉज हो गई, जिसे पता चला कि कोई एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो डिजीज कॉज कर रहा है। उसके बाद एम डब्ल्यू बेजरनेक ने क्या किया था एटीन नाइनटीन, 1898 में, कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइडम, उस फ्लूइड को जो फिल्टर उन्होंने निकाला था उस फ्लूइड को यूज किया, उस फ्लूइड को ये नाम दिया और इन्फेक्शियस लिविंग फ्लूइड नाम दे दिया गया। डब्ल्यू एम स्टैनले 1935 में उन्होंने क्या किया, showed that virus could be crystallize and crystals consist largely of proteins. हमें पता होता है कि जो वायरस है वो किस चीज का बना होता है, प्रोटीन कोट का बना होता है। तो उन्होंने बताया कि जैसे ही हम इसको क्या करते हैं, क्रिस्टलाइज करते हैं, तो वो टूट जाता है छोटे-छोटे प्रोटीन्स के पार्ट में, क्योंकि वो किस चीज की बनी हुई, उसकी वायरस की जो चारों तरफ की लेयर है वो प्रोटीन की बनी होती है। तो उन्होंने ये चीज डिस्कवर कर दी कि ये लार्जली प्रोटीन्स का बना हुआ है।
अगर हम इसके कैरेक्टरिस्टिक के बारे में बात करते हैं तो Viruses क्या होते हैं? नॉन सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, इनमें सेल नहीं होती। Characterized by having inert crystalline structure outside the living cell. इनके पास क्या होता है? इनर्ट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है, चारों तरफ एक लेयर होती है वायरस में, और इस लेयर के अंदर जेनेटिक मटेरियल या तो आरएनए और या फिर डीएनए, दोनों में से कोई एक ही चीज मिलेगी जेनेटिक मटेरियल के रूप में, या तो आरएनए मिलेगा या डीएनए मिलेगा। दोनों ही तरह के हमें वायरस पाए जाते हैं, आरएनए भी पाया जाता है और डीएनए भी पाया जाता है कुछ Viruses के अंदर, लेकिन दोनों चीजें एक साथ नहीं पाई जाती। और ये किस चीज में प्रोटेक्ट होते हैं? एक लेयर से प्रोटेक्ट होते हैं जो कि प्रोटीनिशियस नेचर में होती है, जिसे हम क्या नाम देते हैं? कैप्सिड नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? Capsid. Once they infect a cell, जैसे ही कोई वायरस किसी सेल को इन्फेक्ट करेगा, इन्फेक्ट करने का मतलब क्या है? कोई एक सेल है उसके बाहर आउटसाइड पर जाकर अटैच हो जाएगा, क्योंकि उसके ऊपर क्या होते हैं? सेंसर होते हैं, जिससे वो पता कर सकता है कि जो उसका होस्ट है या तो वो प्लांट को क्या करता है, डिजीज कॉज करता है, या फिर एनिमल को क्या करता है, हार्म करता है। तो किसी एक को करेगा, इसीलिए वो क्या करता है, उनके ऊपर जाके जो उसका पर्टिकुलर होस्ट है, अगर प्लांट के अंदर डिजीज कॉज करनी है तो प्लांट के साथ जाकर अटैच होता है, अगर एनिमल में डिजीज कॉज करनी होती है, अगर एनिमल का वो वायरस है तो वो क्या करता है, एनिमल्स के साथ जाके अटैच होता है। तो जैसे ही वो अपनी सेल को क्या करता है, इन्फेक्ट कर लेता है, जो होस्ट है उसको इन्फेक्ट कर देता है, उसकी मशीनरी को वो कंट्रोल कर लेता है। कंट्रोल करने का मतलब क्या है, अपने जो जेनेटिक मटेरियल है उसको तो अंदर की तरफ रिलीज कर देगा और खुद की जो प्रोटीन कोट होती है उसे बाहर ही रखता है, और धीरे धीरे उसके अंदर रेप्लिकेट करना शुरू कर देगा। रेप्लिकेट करने का मतलब क्या होता है, अपना कॉपी नंबर बढ़ाना। कॉपी नंबर अब किस चीज का बढ़ाएगा, इन्होंने अंदर क्या रिलीज किया, जेनेटिक मटेरियल, या तो आरएनए या फिर डीएनए, वहाँ पर उसका नंबर बढ़ा देगा धीरे धीरे, और जैसे ही उसका नंबर पर्टिकुलर एक लिमिट तक पहुँच जाता है तो वो होस्ट सेल को किल कर देता है और वहाँ से बाहर की तरफ रिलीज हो जाता है। और फिर से क्या करता है, अपने चारों तरफ एक प्रोटीन, प्रोटीन की कोट फॉर्म करता है और वहाँ से रिलीज हो जाता है। Virus are obligate parasites. Obligate parasite का मतलब क्या है, ये अपनी लाइफ साइकिल है किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म, होस्ट ऑर्गेनिज्म के अंदर कंप्लीट करते हैं, क्योंकि जब भी ये किसी सेल के बाहर हैं तो ये क्या होते हैं, एक नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह एक्ट करते हैं, लेकिन जैसे ही इन्हें कोई होस्ट मिल जाता है कि लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह एक्ट करना शुरू कर देते हैं। वायरस कंटेन जेनेटिक मटेरियल, या तो आइदर या तो डीएनए होगा या फिर आरएनए होगा। जनरली that infect plant, जो प्लांट को इन्फेक्ट करते हैं जो वायरस, वो मेनली क्या होते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होते हैं, एसएसआरएनए होते हैं। और ऐसे वायरस जो एनिमल को इन्फेक्ट करते हैं वो डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होते हैं। A virus is a nucleoprotein and genetic material is infectious. Virus क्या होते हैं, न्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं और जेनेटिक मटेरियल का मेनली क्या होता है, इन्फेक्शियस होता है, मतलब इन्फेक्शन कोज करने वाला होता है, डिजीज कोज करने वाला होता है। जो प्रोटीन कोट है उसे हम कैप्सिड बोलते हैं, अभी हमने बात की थी, जो किन की बनी होती है, छोटी छोटी सब यूनिट्स की बनी होती है, उन सब यूनिट्स को नाम देते हैं कैप्सोमर्स।
कैप्सोमर्स क्या बनाते हैं? कैप्सिड बनाते हैं। दोनों टर्म्स अलग अलग हैं, लेकिन कैप्सोमर्स क्या होती है? सब यूनिट होती है, छोटी छोटी यूनिट होती हैं जो एक साथ मिलकर क्या बना देती हैं? कैप्सिड बनाती हैं। और कैप्सिड क्या होती है? प्रोटेक्टिव लेयर होती है जेनेटिक मटेरियल के around, protect the nucleic acid, जो जेनेटिक मटेरियल होता है उसको प्रोटेक्ट करती हैं। Capsomers are arrange in helical polyhedral geometric form में होती हैं। वायरस कोज डिजीज, कौन सी कौन सी डिजीज कोज करता है मेनली एनिमल्स में? ये mumps, small pox, herpes, influenza, AIDS. ये मोस्ट कॉमन एग्जांपल है वायरल डिजीज के इंसानों के अंदर भी और एनिमल्स के अंदर भी। प्लांट्स में जो सिम्टम्स है वायरस के वो कौन से हैं? मोजाइक फॉर्मेशन होना है, लीफ का रोल करना, कर्लिंग, स्टंटेड ग्रोथ, मतलब ग्रोथ का कम कर देना प्लांट की, और लीफ कर्लिंग वगैरह जो पत्तियाँ हैं वो क्या हो जाती, कर्ल होना शुरू हो जाती हैं, अच्छे से ग्रोथ शो नहीं करती। उसके बाद हम बात करते हैं वायरॉइड्स और लाइकन के बारे में। वायरॉइड्स की डिस्कवरी किसने की थी? टीओ डाइनर के ने की थी 1971 में। ये वायरस से छोटे होते हैं और मेनली इनमें क्या कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है कि हमने बात की थी कि वायरस में एक कैप्सिड होता है, जेनेटिक मटेरियल को स्टोर करके रखता है, जबकि वायरोइड्स क्या होते हैं, ऐसी चीजें हैं, ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनमें जेनेटिक मटेरियल है वो फ्री रहता है, जिसमें बाहर की तरफ कोई लेयर नहीं होती, और ये डिजीज कॉज करता है पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज, जिसे पीएसटीडी भी बोला जाता है। फ्री आरएनए होता है, इसमें प्रोटीन कोट की कमी होती है। RNA of the viroid was a low molecular weight, इसमें जो मॉलिक्यूलर वेट है वो बहुत ही ज्यादा कम होता है। उसके बाद हमने लाइकन के बारे में बात करती है, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं कि लाइकन्स क्या होते हैं। लाइकन्स ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जो कि सिम्बायोटिक एसोसिएशन, मिलकर काम करते हैं। मिलकर कौन-कौन काम करेगा? एल्गी और फंजाई दोनों एक साथ मिलेंगी और काम करेंगी। थोड़ा काम करेगी ये इसके लिए और ये काम करेगी इसके लिए। इसीलिए एल्गल पार्ट को क्या बोला जाता है? फाइकोबायोंट, और फंजाई वाले पार्ट को बोला जाता है माइकोबायोंट। फाइकोबायोंट क्या करते हैं? एल्गी क्या करती है फंजाई के लिए? फूड प्रोवाइड करवाती है, और फंजाई इन रिटर्न में बदले में क्या करेगी? उसको शेल्टर प्रोवाइड करवाएगी, वाटर मिनरल्स प्रोवाइड करवाएगी। लाइकन्स क्या होते हैं? अब इन दोनों को मिलाकर क्या बोला जाता है? लाइकन बोला जाता है। जब ये दोनों एक साथ मिलकर रहते हैं तो इन्हें लाइकन बोलते हैं। लाइकन क्या होते हैं? एक बहुत ही अच्छे पॉल्यूशन के इंडिकेटर होते हैं। जिस एरिया में पॉल्यूशन बिल्कुल कम होता है वहाँ ये बहुत अच्छे से ग्रोथ शो करते हैं, लेकिन जिस एरिया में अगर पॉल्यूशन हो जाता है तो वहाँ ये अच्छे से ग्रो नहीं कर पाते। तो यहाँ पर आप लोगों का ये चैप्टर खत्म हो जाता है। Thank you so much. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.